Bail is a matter of right in bailable offences, यानी कि जो बेलेबल ऑफेंसेस हैं, जो अपराध जमानती हैं, उसमें जमानत लेना यानी थाने से जमानत देना आपका अधिकार है। जय भीम साथियों। साथियों, मैं आज अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको बेलेबल ऑफेंस और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के बारे में बताऊंगा। साथियों, इससे पहले कि मैं बेलेबल ऑफेंसेस और नॉन बेलेबल ऑफेंसेस के बारे में आपको बताऊं, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको कॉग्निजेबल ऑफेंसेस और नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के बारे में बताया था, तो ये जो निश्चित होता है कि कौन सा अपराध कॉग्निजेबल है और कौन सा अपराध नॉन कॉग्निजेबल है, या कौन सा अपराध बेलेबल है और कौन सा अपराध नॉन बेलेबल है, इसकी जानकारी के अभाव में आम जनता पशुपेश की स्थिति में रहती है। तो साथियों, आपकी जानकारी निश्चित हो, इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास दो किताबें होना बहुत ज़रूरी हैं, एक CrPC और एक ipc। इन दोनों की फुल फॉर्म है, ipc की फुल फॉर्म है इंडियन पेनल कोड और CrPC की फुल फॉर्म है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। साथियों, ये दोनों किताबें आपके पास होंगी तो जितने भी आपराधिक मामले होते हैं सामान्य तौर पर, इंडियन पेनल कोड है उसमें जो कोडिफाइड किए गए हैं जितने भी अपराध, उन सब की जानकारी आपको उस किताब से मिल जाएगी कि वो जो अपराध है वह किस श्रेणी का अपराध है, वह बेलेबल ऑफेंस है या नॉन बेलेबल ऑफेंस है, वह कॉग्निजेबल ऑफेंस है या नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है। इस तरीके से आप पहले से ही जान सकते हैं कि आपके खिलाफ या किसी अन्य व्यक्ति के खिलाफ जिसने अपराध कारित किया है, पुलिस उससे कैसा व्यवहार करेगी। तो साथियों, इस चीज़ के लिए आपको इतना जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। बहुत ही छोटी सी किताब है, ज़्यादा बड़ी किताब नहीं है, और यह किताब आप ख़रीद कर अपने घर में रखिए। इससे आपको कभी भी थाना से संबंधित कितनी भी शिकायतें, कितनी भी समस्याएं हों, वह बहुत हद तक आपकी जो है समस्याएं दूर होंगी और आप निश्चितता के माहौल में जी सकेंगे, व्यवहार कर सकेंगे। साथियों, बेलेबल ऑफेंसेस वे ऑफेंसेस होते हैं, यानी कि जिन अपराधों में यह निश्चित है कि आपको बेल यानी कि जमानत थाना से ही आपका जो आईओ है, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है, वो आपको दे देगा, यानी कि आपको थाने से ही बेल मिलने की पूरी गारंटी है। इसको यह भी कह सकते हैं, bail is a matter of right in bailable offences, यानी कि जो बेलेबल ऑफेंसेस हैं, जो अपराध जमानती हैं, उसमें जमानत लेना यानी थाने से जमानत देना आपका अधिकार है। आप उसको अधिकार के रूप में आप उसको थाने से मांग सकते हैं। अगर थाना इनकार करता है तो कोर्ट से मांग सकते हैं और कोर्ट और थाना दोनों ही आपको बेलेबल ऑफेंसेस यानी कि जमानती अपराध में आपको जमानत देने के लिए बाध्य है। वो आपको अरेस्ट करेंगे लेकिन तुरंत आपको जमानत देंगे। अरेस्ट करने का मतलब यह होता है कि वे एक फॉर्मेलिटी को पूरा करेंगे। एक पेपर पर जो कि अरेस्ट मेमो कहा जाता है, उस अरेस्ट मेमो में कुछ इन्फॉर्मेशंस होती हैं, जैसे कि एक्यूज्ड यानी अपराधी का नाम, उसके पिता का नाम, उसका पता वगैरह वगैरह। ये सारी जानकारियाँ उसमें जो आईओ होता है वो उसको नोट कर लेगा और उस पर गिरफ्तारी का समय वगैरह लिखकर उस पर अपराधी के हस्ताक्षर ले लेगा और किसी एक व्यक्ति की जमानत लेकर जो भी उसकी अर्हताएँ हैं, यानी कि जमानत किस आधार पर वह दे रहा है, किन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर दे रहा है, यदि वह सेटिस्फाइड है कि वह उस मुलजिम को उस व्यक्ति के द्वारा कोर्ट में पेश कर सकेगा तो वह उस व्यक्ति को अपने ही द्वारा जमानत दे देता है। और साथियों 100 परसेंट केसेस में, यानी कि जितने भी केसेस होते हैं जो कि जमानती अपराध के हैं, उनमें पुलिस आपको जमानत तुरंत दे देती है। कभी भी आपको लॉकअप में नहीं जाना पड़ता है, ना जेल जाना पड़ता है। साथियों, दूसरी तरह का अपराध होता है नॉन बेलेबल ऑफेंसेस, यानी कि गैर जमानती अपराध। साथियों, यह उस श्रेणी के अपराध हैं जहां पर कि पुलिस चाहे तो भी बेल नहीं दे सकती है, लेकिन कई बार हमने देखा है कि पुलिस जो है वो करप्ट प्रैक्टिस में इन्वॉल्व होती है, यानी कि भ्रष्टाचार से लिप्त होकर आपको दबोच कर आपसे मोटी रकम ऐंठ लेती है, जबकि वह अपराध नॉन बेलेबल कैटेगरी का होता है, यानी कि गैर जमानती श्रेणी का होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यदि आप ipc और cr.p.c ये दोनों किताबें अपने घर पर रखते हैं तो आपको यह ज्ञान हो सकता है आराम से कि आपके खिलाफ जिस अपराध के तहत प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज की गई है, यानी कि आपके खिलाफ जो एफआईआर दर्ज की है, उसमें जो सेक्शन है, उसमें जो धारा है, वह किस श्रेणी की है, क्या वह गैर जमानती अपराध की है या नॉन बेलेबल ऑफेंस की है। यदि वह नॉन बेलेबल ऑफेंस की है, यानी गैर जमानती अपराध की है, तो आपको यह समझ जाना चाहिए कि पुलिस को आप किसी भी तरह से प्रभावित नहीं कर सकते हैं। Police is bound to arrest you and you will get bail from the court. साथियों, पुलिस जो है बाध्य है आपको अरेस्ट करने के लिए, क्योंकि कानून कहता है कि वह बेल नहीं दे सकता है। और जब आपको कानून के समक्ष यानी कि कोर्ट के समक्ष पेश किया जाएगा, तब कोर्ट को ही वह पावर होगी कि वह आपको बेल दे या ना दे। ये आपका अधिकार का मामला नहीं है, यानी कि जो अपराध गैर जमानती अपराध हैं उसमें जमानत आपका अधिकार नहीं है।
जैसा कि जमानती अपराधों में था। लेकिन यहाँ पर आप कोर्ट में अपनी जमानत के लिए अर्जी दाखिल कर सकते हैं। You can apply for your bail and court can grant you the bail on some conditions और विदाउट कंडीशंस। तो साथियों, इसको यदि हम समझ जाएं तो मैंने कई केसेस में ऐसा देखा है, जब मेरे पास क्लाइंट्स आते हैं तो वे अपनी इस व्यथा को बताते हैं कि आईओ ने उनसे बड़ी मोटी रकम ऐंठ ली कि वह उनको छोड़ देगा या वह उनको बेल दे देगा, या ऐसा भी कहते मैंने उनको सुना है कि आईओ ने उन्हें यहाँ तक कहा कि आपको वकील तक करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ साथियों, यदि बेलेबल ऑफेंस है तो आपको वकील करने की निश्चित तौर पर कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर नॉन बेलेबल ऑफेंस है तो आपको वकील के माध्यम से ही बेल मिल सकती है, या आप अपनी जो बहस है या जो आपके पास जो तर्क हैं अपने अपराध, जो आपके खिलाफ अपराध हुआ है उसके खिलाफ जो आपके पास तर्क हैं उनको आप अपने वकील के माध्यम से कोर्ट के सामने प्रस्तुत कर सकते हैं। तो साथियों, आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए, आपको सतर्क रहना चाहिए ताकि आपका पुलिस किसी भी तरीके से शोषण ना कर सके, और यदि आप जागरूक रहेंगे तो पुलिस किसी भी हाल में आपका कभी भी शोषण नहीं कर सकती है। और साथियों, हमें इन बातों को ध्यान में ज़रूर रखना चाहिए कि हमें घबराना कभी नहीं चाहिए। अक्सर पुलिस करप्ट प्रैक्टिस में इसलिए इन्वॉल्व हो जाती है क्योंकि आम जनता पुलिस, थाना, लॉकअप, जेल, कोर्ट इन सभी से बहुत घबराती है और वह इतनी घबराती है, उसके अंदर इतनी घबराहट होती है कि वे येन केन प्रकारेण इनसे छुटकारा पाना चाहती है। लेकिन साथियों, आपको यह समझना चाहिए कि जो प्रक्रिया निश्चित तौर पर कानून में लिखित है, आपको वह प्रक्रिया फॉलो करनी पड़ेगी, आपको वह प्रक्रिया पूरी ही करनी पड़ेगी, तभी आपका पीछा छूटेगा। आप किसी भी मामले में उसके लिए निश्चित तौर पर लिखी गई प्रक्रिया के बगैर आप कभी भी अपना पीछा उस अपराध से नहीं छुड़ा सकते हैं। आप, आपके खिलाफ यदि एफआईआर दर्ज हो गई है, यदि आपके पास कुछ ऐसे प्रमाण हैं जो कि प्रथम दृष्टि में देखने पर ही ऐसा लगता है कि वह आपके पक्ष में है और यदि वह न्यायालय के समक्ष पेश किए जाएं तो न्यायालय उन पर आपको छोड़ देगा या आपको बरी कर देगा। तो साथियों, आपको बिल्कुल भी देर नहीं करनी चाहिए, आपको तुरंत उच्च न्यायालय पहुंचना चाहिए। और उच्च न्यायालय में यदि आप जाते हैं तो उसमें cr.p.c की धारा चार सौ बयासी है, जिसमें कि क्वेशिंग की पिटीशन के लेकर आप जाएंगे, यानी कि जो रद्द करने की जो याचिका होती है, कोई भी मामला जो आपके खिलाफ जो दर्ज हुआ है उसको यदि आप रद्द कराना चाहते हैं, बिल्कुल ख़त्म कराना चाहते हैं, नल एंड वॉइड कराना चाहते हैं, तो उसकी पावर सिर्फ और सिर्फ उच्च न्यायालय को है, हाई कोर्ट को है। यदि आप हाई कोर्ट में इस तरह की याचिका दाखिल करते हैं और यदि वहाँ पर कोर्ट को यह लगता है कि आपके खिलाफ यह मुकदमा बगैर बात के दाखिल किया गया है, दर्ज किया गया है, तो हाई कोर्ट उस मुकदमे को रद्द कर देती है, उस एफआईआर को क्वैश कर देती है। फिर आपके खिलाफ है कुछ भी किसी भी तरह का मामला नहीं रह जाता है। आप वैसे ही हो जाते हो जैसा कि आप एफआईआर दर्ज होने से पहले थे। तो साथियों, हमें इन बातों का ध्यान रखना चाहिए और हमें यदि कानून की जानकारी होगी तो हम पुलिस के द्वारा अपना शोषण किए जाने से हम बच सकते हैं और दूसरों को भी इन जानकारियों को बांटकर उन्हें भी बचा सकते हैं। तो साथियों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं और इसके संबंध में आपको कोई अन्य और जानकारी चाहिए हो तो आप फिर से कमेंट बॉक्स में आकर कमेंट करें, तो मैं आपके कमेंट्स का जवाब दूंगा। फिर से उसके लिए एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपका वह जवाब भी शामिल होगा। तो साथियों, आप कमेंट करते हैं तो मुझे प्रेरणा मिलती है और मुझे लगता है कि हाँ, आप लोग वीडियो देख रहे हैं, आपको फ़ायदा पहुंच रहा है, तभी मैं वीडियो बनाने के लिए प्रेरित होता हूं। तो साथियों, इसके साथ मैं आपसे एक अनुरोध और करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मुझे और ज़्यादा प्रेरणा मिले और मेरा उत्साह बढ़े और मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे टॉपिक्स पर वीडियो बनाकर आपके सामने लाता रहूं। जय भीम साथियों।
अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NB news 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।